नमस्कार दोस्तों मेरा नाम नॉरी तहरा वह स्वागत चाहा हूं अपने में चैनल बहुत ही अपना जो बुलेरो है उसके बारे में वीडियो बनाने वाले हैं उसके बारे में आपको बताऊंगा कि बुलेरो में क्या अच्छा मेरे को लगा और कोई ऐसा बात जो मेरे को बुलेरो में पसंद नहीं आया नेगेटिव में बताऊंगा और बुलेरो अपनको क्यों लेना च करूँगा है कि स्टार्ट करना चाहूंगा इसका सीट कमफट से आईए मैं बैट के दिखते हैं इसका आपक्षा है जैसे मैं यह सीट मैं बैट के मैं हैसुस कर रहा हूं इसका कमफट अच्छा है जो कुशन दिया हुआ काफी अच्छा दिया हुआ सेट में और यह गाड़ी के अंदर आपन बैठते हैं एक दम मतलब करना ची मजबूती जो दिखता है ना मतलब एक्सवी में जो मजबूती रहता है वह बिल्कुल इसमें मैसुस होता है एकदम कमांडिंग पोजीशन में आप रहेंगे इसमें और एकदम इसका एची तू यूज़ है आपको बिल्कुल एकदम इजी अगर आप पहली बार भी बुलेरो लेते हैं आपको एकदम इसका जो अब बीद्ध दिया हुगा है एकदम मैनुवल है कोई आपको किसी चीज में प्रॉब्लम नहीं होगा किसी चीज में आपको कन्सूजर नहीं होगा और जैसे यह स्पेस मैं देख रहा हूं काफी अच्छा मतलब मिरेको लैग रूम भी मिल रहा है एड रूम तो आपको यह कोई दिक्कत नहीं होगा और आपको यहां पर एक लाइट दिलेगा जो यहां पर आपका रहेगा और यह जैसे मैं अपने हिसाब सी अकॉर्डिंग यह सीट को अर्जस्ट करके रखा हूं आई यह पीछे का दिखाता हूं मैं आपको कि आप यह जैसे फिच्छे भी मैं बैठ गया तो देखे है मैं कॉछ काफी यहां पर लेक्रूम मिल रहा है है ड्रूम तो कोई बाती नहीं है इस गाड़ी में मदलब हैड रूम आपको एड रूम तो कोई प्र प्रोब्लम ही नहीं नहीं होगा लाग रोम भी देखिए काफी स्पेस मेरे को यहाँ पर मिलेगा महेंदरा ने काफी अच्छा इसको डिजाइन किया है एकदम वैल्यू फोर मनी अगर आपको एक्षिव भी चाहिए तो यह आप बुलेरो ले सकते हैं बहुत सी बढ़िया गारी है और इसका मैं ठर्ड रो को इसी आपको दिखाना चाहूंगा जो सबसेक्लिक है दौऊट है बसेकली यह सेवन सीटार वाला इसमें नाइन सीटार भी अआपको मिल स्कोलाव जैसे करदश नगका जैसे को आपको यह साइड अशन वाले सिट है यह पोपरशाओ इस ना फ्रैसिज वाला है औरे मार stitching पै आपको दिखकत पीछे में जिससे हैड रूम हलका कसे यहां दिखकत आएका आपको है रूम में कि पीछे का सीट देखने सका आपको समझ हently आएगा कि झी बुलेरोों वास्त 다음에 एके भूलते है यहाथ जैसे इंडियन रोड कंडिशन रहता है खेत उतना हर जगा अच्छी रोड यहां इंडिया में अपना अवेलेबल नहीं है तो जैसे बेसिकली से महेंगी महेंगी जो गाडिया आती है उसका बॉड़ी को आप देखेंगे तो पड़ा मतलब आपको उस ताइप को लगेगा कि अब मैं आपको कैसे बता हूं कि इसका मजबूत बिल्ट क्वाल्टिक वास्तों में काफी मजबूत है गारी का इसका देखिए टायर का साइज आपको एक्सभी वाला जो लुक आपता है वो टायर से इसका काफी अच्छा है और आवर जैसे यहां पर इंडिकेटर दिया हूआ है और गाडि के बैजिंग यहां पर दिया हूआ है बुलेर आप यहां खुन आप बिखते हैं वटले निविदान करता हूं एक अग्श्वाद्र दिखते हैं आगे इसका गाड़ी कारिसा खें दल्वे क्या गाड़ी दौलेरो चलने में है गाड़ी जो भी हो मैं सुरू से आप लोगों को निवीदन करता हूं सिट बेल जरू लगाई और बगल में मेरे साथ जो बैठे हुए हो गाड़ी के ओनर है इनी की बुलेरो इनी इनी में मेरे को गाड़ी प्रोवाइट कराया है सर से बात कि एक वीडियो बनाते हैं गरकर के तो सर ने मेरे वो तूरंट हाँ बोला अब आए इसको चला के देखते हैं गेर सिफ्ट काफी स्मूब्ध है करना चाहिए एक्दम कि देखे ओफ रोटिंग तो अभी सही हल्गा स्कार्टिंग हो गया इसका इसका पावर विंडो का जो स्विच दिया हुआ है लेफ्ट साइड में जो सेंटर में कहना चाहिए जनरल ही क्या है सारे गाड़ी का एड़ोर में देता लेकिन इसका जैसे यहां पर दिया हुआ ह कि इसी ओन करके देखते हैं कि कप कापी सांधार है इसका पचीश सो सीसी का इंजन है जो 63 भी पावर जनरेट करता है साथ में 195 अनम का टॉर्क जनरेट करता है यह गाड़ी जैसे महंदरा कि कहना चीश सबसे पॉपिलर गाड़ी अगर है तो फिर वो बुलैडो है और वास्ताओं में कापी अच्छी गाड़ी है यह चलाने में काफी मजा आएगा हलांकि इसमें आपको ABS वगरा एयर बैक वगरा नहीं है इसमें आपको सेफ्टी के नाम से पाजी सीट वेल्ट दिया हुआ है हल्का Body Roll आपको गाड़ी में महसूस होगा तो जो भी गाड़ी आपको कि महांदरा का मननला disability नोल पूंदध्य तो थोड़ा मिलते है उसमें कहीं हिए औरके ना कहीं इसका Body Roll चाहिए आता है कि आप वास्ताओं में एक्सkelnा रहा है उस टताब का पूला थोड़ा बॉड़ी रोल रहता है उसी में सही मज़ाता है नॉर्मल चलता हो तो फिर कार चला रहा है ऐसा लगेगा जब तक वो गाड़ी थोड़ा लहराता नहीं है आपको वहाला मज़ा नहीं हाएगा जो आना चाहिए कि गयर स्मूध है काफी गाड़ी के अलाकि यह दस अजार किलोमेटर के आसपस यह गाड़ी चल चुकी है तो मैंने सोचा उनर से भी जान लेते हैं कि यह गाड़ी कैसी है मेरे को तो काफी पसंद आया जैसे कहना चाहिए जो एकदम रगड़ वाली एक्सु भी है इसमें आप मतलब अगर आप बुलेरो ले रहे हैं तो अगर बुकिंग परपस से भी ले रहे हैं तो बहुत बढ़िया गाड़ी मतलब बुलेरो आपका अगर ले लिए हैं अगर यह गाड़ी आपके घर में खड़ी नहीं होगी बुलेरो है मतलब आपको इसका बुकिंग मिलना ही है यह गाड़ी आपका पूरा मतलब पैसा वसुल गाड़ी कहना चाहिए एकदम सर अलभासा में मैं आपको बता हूं तो बहुत बढ़िया गाड़ी है हाला कि बॉड़ी रोल बस थोड़ा आपको मैंसोस होगा इसमें जैसे यह मोडने से बॉड़ी रोल आपको इसमें मिलेगा बाकी गाड़ी बहुत अच्छी है तो चलिए फिर गाड़ी के ओनर से भी थोड़ा बात कर लेते हैं अपन जो बगल में बैटे हुए है तो सबसे पहले बताइए मेरे वीवर्स को की बुलेरो आप क्यों लिए है मतलब क्या सोच के लिए बुलेरो कैसा लगा आपको मतलब बुलेरो लेने के पीसे का वज़वा जानना चाहूंगा हम लोग जिस जगह पे रहते हैं जी वहां के हिसाब से यह गारी सबसे अच्छी है क्यों की दिए हम उसके इसके इस तेमाल करते हैं इस तैप का भड़ सार का कहना है कि मतलब जो जिस जगह में सरका घर है मतलब जो एडिए वो एक दम सीटी एरिया निया ये थुटा रहां के लीका वाली गारी ही चलेगी इस जगह में मतलब का tweets ज़ना ने गार जोड़ा हर उते क गाड़ी मतलब भदब के चलती है, इसा कुछ नहीं है, कि आपको ग्राउड क्लियेंस का फ्रॉबलम होगा, या स्पिड ब्रेकर में आपको कोई फ्रॉबलम होगा, यह गाड़ी में कोई ऐसा दिककत नहीं होगा. तो साथ में मैं जानना चाहूंगा अपन कभ इसको पर्चेस किये कितना टाइम होगे बुलेरो लिए अपना ये अपरायल लास्ट में इस गाड़ी को लिए है अच्छा और सर आप ये गाड़ी लेने के बाद ही इसमें सीकें ड्राइविंग इसी गाड़ी से ड्राइविंग तो मतलब सर का मेरा कहने का मतलब यह है जैसे सर का बता रहे है कि बुलेरो हला की बड़ी गाड़ी है सेवन सीटर है लेकिन इसमें भी आपको ड्राइविं करने में कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं होगा अगर आप पर्स्ट बायर है अगर कोई आप बड़ी गाड़ी लेना बुलेरो अगर लेने का मतलब बुलेरो ऐसा है एकदम कम बजट में एकदम मतलब क्या बता हूं आपको इस गाड़ी के बारे में एकदम मजबूती तो एकदम भर-भर कि आपको बैटने में ही फील होगा और साथ में वीजिबिल्टी भी चारो तरफ का आप देख सकते आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाला इसमें तो सर साथ में मैं एक बैत और जानना चाहूंगा इस गाड़ी का जैसे पचीछ सो सीची का इंजन है आपको माइलेज का क्या प्रवाइट कर रही है अभी ए गाड़ी जैसे दस अजार आप चला लियोंगे तो कुछ आइडिय हो गया अब आपको माइलेज का यह बारा से चौदा पर लीटर के फ्रेज लगता है अच्छा और एक्जेक्टा भी आप नोटीज नहीं किये अच्छा तो बारा से चौदा का सर बता रहे हैं आवरेज आपको मिल जाएगा यह गाड़ी में हलाकि अभी यह सेकंड सर्विस से अभी कुछ दिन ही पहले कब आई है सर यह से कंड सर्विस आज से तीन दिन पहले हुए आज से कंड सर्विस लुए जिसमें इसका इंजन ऑल विए चेंज अगे हो जकता है और माइलेज बढ़े अभी तो फ्टेर से रिसी करा हैं सर अजी पहली बार इसको चला रहे है तो उतना मतलब और हो सकता है माईलेज इसका बढ़े साथ में सर्विस आपको कैसा लगा सर इसमी जैसे आप सर्विसिंग कराये होंगे सेकंड सर्विसिंग तो महंदरा के साथ अच्छा सब्सक्राइब में आए करा तो अच्छी तरह से अपना कमिनिकेशन दी और समय पर तुरन्त गाड़ी सब्सक्राइब सेकंड शेर्विस के समय लगाया है वाज शुनतुष्टी नहीं हुई उप्र सब्सक्राइब का कोई वेलो ने रखे एक गाडी के बाद उसरे गाडी छ्रने के कारण वेगा दूओं छेंजरा दिया पर अपलाब आप मतलब दिन भर बाद को लग आपको बोल दीजिए उसके बाद वाशिंग अगडरा हुआ गाडी गाइडी वासिंग हुआ अच्छा इन जर्नल वगरा चेंज हुआ पर छोटे-छोटे जो ताग वगे रहे हैं बाहर के जी वो भी सही दोल नहीं सके वासिंग से मदलब हर बड़ हर बड़ हर बड़ लों जल्द बाजी में सही से मदलब ध्यान नहीं दे पाया सा है तो महंद इसन बर्ट्यूम जो आपको एक्सपिरिएंस हुआ हो गया कुछ आपको ऐसा लगा होगा इस गाडी में गाड़ी चलाते हैं समेशा तो कुस नहीं लगा जी और गाड़ी यच्छी है अगल अजग हंदो अजग हम लोग चलाते हैं कभी-कभी हमें आशकता से ज्यादा लो पापी अच्छी है इसी भी पूरा कूल कर दिया है कैबिन को अब टर्णिंग लेडियंस लेखते हैं यह गाड़ी का गुम आकि कि इतने एरिया में गुम जाती है कि सेकेंड गैर मैं गाड़ी उठा रहा था थो थोड़ अच्छी इसन पाया तो फिस्ट गैर लगाना पड़िया में को टर्णिंग रेडियंस डिसेंट है इतनी बड़ी गाड़ी होने के बाद भी तो बहुत बढ़िया गाड़ी है मेरे को काफी पसंद आया बुले रो कि कब भी साम दाले जैसे एक्सलेट किया मैं देख सकते हैं कि मतलब काफी अच्छा इस गाड़ी है अलाकि APS वगरा कुछ नहीं रहता लेकिन देख भी में महार के देख रहा हूँ ब्रेक भी काफी अच्छा है इसका और सर यह music system वगरा लग के आया था company से music system वगरा पहले सी थी गाड़ी में अच्छा company fitted है अजय से मैं आपके गाड़ी में देख रहा था एलाई वील ले खुग वह भी company fitted है company fitted ही रही गाड़ी अच्छा अच्छा एलाई वील में company fitted है तो मेरा कहने का मतलब यह है अगर आप मतलब बुलेरो लेना चाहरे है तो बिल्कुल ले लिजए मैं अभी आपको चला के भी देखा मैं अपना experience भी बता रहा हूं मैं खुद चलाया तो मेरे को सच में बुलेरो काफी पसंद आया चलाने में काफी मज़ा आया अगर आप बहुत बढ़िया गाड़ी है अगर आपको एकदम रॉफ टप चाहिए आपको मतलब यह बुलेरो गाड़ी ऐसा है एकदम रॉफ टप चाहिए या फिर कहना चाहिए जैसे बुकिंग परपस से आप लेना चाहरे है भरते सड़कों के सब इंडिया जो रोड है आपका उसी और वीडियो को यहीं समाप्त करूंगा मैं इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर सब्सक्राइब ने की है तो साथ में बैल आइकन जो आएगा उसको भी प्रेस कर लीजेगा ताकि इस टाइप का मैं जो भी गाड़ी का रिव्यू और इस टाइप का जो वीडियो लाते रहा हूं सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन उस वीडियो का आ सके तो आसा करता हूं वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया होगा तो वहीं आपको क्या करना है लाइक करना है चैनल को सब्सक्राइब करना है मैं नात करता हूं उसके पीछे एक लाइक त देता हूं आपको और यहीं वीडियो को यहीं समाप्त करूँगा धन्यवाद